Hello students, class tenth mathematics में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है समांतर श्रेणियां, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन या फिर एपी कहें उसको। तो उसकी एक्सरसाइज 5.3 हम स्टार्ट कर चुके हैं। अब देखेंगे उसका क्वेश्चन नंबर सिक्स। किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः 17 और 350 हैं। यदि सार्वंतर 9 है तो इसमें कितने पद है और इनका योग कितना है। तो दे क्या रखा है हमें, प्रथम पद दे रखा है 17, ए हमें दे रखा है 17 और अंतिम पद दे रखा है 350। अंतिम पद का मतलब ए एन दे रखा है आपको 350। सार्व अंतर आपको 9 दे रखा है, मतलब डी आपको 9 दे रखा है। तो मांगा क्या है इन्होंने, कितने पद हैं, मतलब एन, इनका योग कितना है, मतलब एस एन। ठीक है, तो हमें ये चीजें यहां पर फाइंड करनी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास ए एन कितना दे रखा है 350 ना, तो हम ए एन का फॉर्मूला लगेंगे। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D. तो लिखें ए एन हमारे पास है 350, ए एन की जगह हम लिख लेते हैं A plus N minus one D equal to तीन सौ पचास। अब हम क्या करते हैं, जो ए की वैल्यू है 17 वो पुट करते हैं यहां पर। इसकी जगह हम रखेंगे 17, एन माइनस वन डी कितना है हमारे पास नाइन इक्वल टू तीन सौ पचास, ये पचास है। अब हम क्या करते हैं, नाइन को अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारा बनता है seventeen plus nine N minus nine equal to तीन सौ पचास। ठीक है ना, सेवनटीन माइनस नाइन होता है eight plus nine N equal to तीन सौ पचास। एट को अगर मैं वहां शिफ्ट कर लूं तो नाइन एन हो गया आपका तीन सौ पचास माइनस आठ, क्योंकि एट यहां प्लस में है तो वहां शिफ्ट करेंगे तो यह माइनस में हो जाएगा। अब हमारे पास नाइन एन इक्वल हो जाएगा किसके, 350 में से 8 को माइनस कर दो तो शायद ये 342 हो जाता है। एन को यहीं पर रख लेते हैं और ये हो गया हमारा 342 ओवर 9। ठीक हो गया। अब हम 342 को 9 से भाग करते हैं तो ये आता है आपका 38, 38 आ जाएगा आपके पास एन। ठीक हो गया, ये हमारे पास एन आ गया। अब हमें क्या करना है, एन मिल गया है, कितना आया 38। तो अब देखें हमारे पास हमें एस एन निकालना है ना। पहले तो हम ये ध्यान रख लें कि एस एन के हमारे पास फॉर्मूले कौन कौन से हैं। तो एस एन का एक फॉर्मूला तो ये है आपका N by two two A N minus one D, और एस एन का एक और फॉर्मूला है N by two A plus A N. ये वाला फॉर्मूला तब यूज करते हैं जब एस एन, एन, ए और ए एन में से हमें तीन चीजें पता हो तब, अदरवाइज आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना होगा। इस बार हम ये वाला फॉर्मूला आसानी से यूज कर सकते हैं क्योंकि हमें एस एन निकालना है, एन हम निकाल चुके हैं, ए हम में दे रखा है और ए एन भी हमें पता है। तो S N equal to N by two A plus A N, ठीक है। वैसे तो एन हमें अब पता है, है ना, जो कि अड़तीस है, तो इसका मतलब है ये 350 जो है वो क्या है, अड़तीसवां पद। अगर मैं एन यहां पर भी रख दूं जो मैंने निकाला है तो ए थर्टी एट इक्वल टू तीन सौ पचास हो जाता है। तो तुम्हें निकालना क्या है, एस थर्टी एट, क्योंकि तुम एन निकाल चुके हो यहां पर। ठीक हो गया। तो आप एन की जगह यहां रख लो थर्टी एट, यहां भी रख लो thirty eight over two, A कितना है सेवनटीन, सेवनटीन है, और ये हो जाएगा आपके पास ए थर्टी एट जो कितना है तीन सौ पचास। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो। अगर इसमें आपको प्रॉब्लम होती है, आप जरूरी नहीं है कि एन रखो, ये भी हमारे पास तरीका है। आप क्या करो, एस एन को एस एन ही रहने दो, एन हमारे पास कितना है अड़तीस, नीचे टू है, ए हमारे पास कितना है सत्रह और ए एन हमारे पास कितना है तीन सौ पचास। अब अड़तीस को दो से भाग कर देते हैं, कितना आएगा उन्नीस, और यहां पर सत्रह को तीन सौ पचास के साथ हम जोड़ देते हैं तो ये आएगा हमारे पास थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन। अब हम नाइनटीन को थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन के साथ मल्टीप्लाई अगर कर दें तो हमारे पास कितना आता है, ये आता है, अ, सिक्स नाइन सेवन थ्री। तो ये हमारे पास एस एन आ गया। थोड़ा सा एक बार समझ लें, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन में आपको ए दे रखा था, ए एन दे रखा था, डी दे रखा था, एन और एस एन निकालना था। तो हमने ए एन का फॉर्मूला लगा के स्टार्टिंग में एन निकाल दिया। जैसे ही हमारे पास एन निकल जाता है, अब हम क्वेश्चन को कैसे समझेंगे। एन अड़तीस आ गया, तो ये क्या है आपका अड़तीसवां पद, तीन सौ पचास क्या है आपका अड़तीसवां पद। तो फिर निकालना क्या होगा आपको, अड़तीस पदों का योग निकालना है, मतलब एस थर्टी एट निकालना है आपने। ठीक है, तो एस थर्टी एट का फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो भी इसी तरीके से आंसर आएगा। कोई कंफ्यूजन ना रहे इसलिए मैंने एन को यहां रखा ही नहीं, फॉर्मूला लगाया, एस एन हमें निकालना था, एन हम यहां निकाल चुके हैं, ए हमें पता है और ए एन हमें पता है, पुट कर दिया तो आंसर हमारे पास आ चुका है। तो ये क्वेश्चन यहां पर हमारा कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ हम देखेंगे in the next video. Thank you so much.